देश भर में लोकडाउन के बाद कुछ राज्य केंदर के निर्देशा अनुसार 20 अप्रैल से उन शेत्रों में छूट दे रहा है जहां करोना का संक्रमन नहीं है इस छूट में सीविल वर्क भी शामिल है यही कारण है कि अप्छतिस गड़ में सीमेंट के दाम पर लूट श जिताए जा रही है वहीं सीमेंट के विपारी के मताबिक लोगडाउन के चोंतीस दिन पहले सीमेंट hanno 200 रुपे हिसाब से भिक्रहा था लेकिन तब कुछ खास दिमैंध सीमेंट के नहीं थी लेकिन अब जब कुछ शेत्रों में लोगडाउन खुला है तो सीमेंट की डिमान काफी बढ़ गई है यही कारण है कि सीमेंट एक साथ 30 रुपे प्रति बोरी के हिसाब से महगा हो गया है सीमेंट की कीमतों में हुई बड़ोतरी को लेकर राजे की सियासत भी गर्मा आग सकती है रियल स्टेट कारोबारी भी जब यह मान रहे हैं कि लोकडाउन के पहले तक सीमेंट उद्योग कते घाटे में नहीं था हाला कि सीमेंट के दाम बढ़ने के बाद अब तक किसी भी राजनीतिक पार्टी की ओर से इसका कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है लेकिन उद्योग यह है कि सीमेंट के दाम बढ़ने का पूरा मामला चल्द गर्मा सकता है और इस मामले में सियासत भी तेज हो सकती है 36 गर्स चेटाइट परनेगरवाल की रिपॉर्ट प्रसु कोई पार्माबं है और झाझ की बताइट विए काने नियुक्त बाहते है